साथियों आज पूरी दुनिया भारत की अर्थववस्तका की गती को देखकर प्रभावीत है और इस गती में बहुत बड़ी भूमी का हमारे MSME सेक्टर की है इसलिए MSME आज मेक्रो एकोनामी की मजबूती के लिए भी जरूरी है आज भारत जितना निर्यात कर रहा है उसमें बहुत बड़ा हिसा MSME सेक्टर का है इसलिए MSME आज मैक्सिमम एक्षपोर्ट के लिए जरूरी है MSME सेक्टर को मजबूत देने के लिए पिछले आठ साल में हमारी सरकार ने बजेट में 650 प्रतिशत 650 परसंट से ज़्यादा की बड़ोत रिकी है और इसलिए हमारे लिए MSME का मटलब है मैक्सिमम सपोर्ट टू माइक्रो स्मॉल एंड मेडियम एंटरप्राइज इस सेक्टर से 11 से 11 करोर से विए अधिक लोग 11 करोर से अधिक लोग इसे डारेक इंडारेक जूड़ी हुए है इसलिए MSME आज maximum employment के लिए बहुत ज़रूरी है इसलिए जब 100 साल का सफ्वे बड़ा संकट आया तो हमने अपने छोटे उद्यमों को बचाने के साथ ही उन्हें नई ताकत देने का भी फैसला लिया केंद्र सरकार ने emergency credit line guarantee scheme के तहट साड़े तीन लाग करोड रुपिय की मदद MSME के लिए सुनिश्चित की एक report के मताबिक इससे करीब देड़ करोड रोजगार खत्म होने से बच गए यह बहुत बड़ा उकड़ा है दुनिया के कई देशों के आबादी से भी ज्यादा बड़ा आकड़ा है यह आप दाके सबय मिली यही मदद आज देश के MSME सेक्टर के नए रोजगार के निर्मार के लिए प्रोच्षाहित कर रही है हमने इस साल के बजेट में Emergency Credit Line Guarantee Scheme को अंगले साल मार्च तक बढ़ाने की भी गोश्चना की है इसके इंतरगत जो भी इसके इंतरगत आते हैं उनको भी पच्चांस हजार करोड रुपे से बढ़ा कर अब पांच लाग करोड रुपे कर दिया गया है दस गुना ज्यादा